भाजपा के वरिष्ट नेता भवर्षिंग शेखावत ने दुकानदारों के लिए अवाज उठाई है भवर्षिंग शेखावत का कहना है कि प्रशासन को दो दिन का लॉकडाउन लगाना है तो लगाईए लेकिन बाकी बचे पाँच दिन तो काम करने दे उनका कहना है कि व्यापारी कमाएगा नहीं तो पेट कैसे पालेगा उन्होंने सभी दुकानदारों की और से प्रशासन से आगर किया है तो आज हमने स्पेस कांफरेंस के माध्यम से सरकार से और प्रशासन से निवेधन किया है कि सारा व्यापारी ये चाहते हैं कि उन्हें काम करने का मौका दिया जाए आप रोज आदे दुकान बंद रहेगी, सामने की बंद रहेगी, पीछे की बंद रहेगी, बजाए जैसा मानी मुख्यमतिजी ने काया कि आपको दो दिन लागडाउन रखना है तो सनिवार रहीवाल कुरा लागडाउन रखिए जनता स्विकार कर रही है, लेकिन बाकी पांच दिन उनको काम करने का आउसर दीजिए अगर वो दो पेसे कमारी पाएंगे तो बिजली के बिल बच्चों की फीस और अपने खाने पीने का सामान भी खरिदनी की इस्तिति हम उनकी नहीं बची है, यह आज हमारी मांगे